Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. आज हम पढ़ेंगे class eleventh physics का हिंदी मीडियम का क्लास। हिंदी मीडियम का अभी मैंने आपको चैप्टर कंप्लीट किया तो उपग्रहों की गति का, और अब हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे। आज नया चैप्टर है हमारा प्रत्यास्थता। नया चैप्टर क्या, अब हम physics के एक नए ब्रांच में एंट्री कर रहे हैं। इधर जो physics हम पढ़ेंगे, अभी तक हमारा मैकेनिक्स था, इधर जो हम physics पढ़ेंगे वो एक्चुअल में मटेरियल physics है, जिसमें प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड, ठोस के गुण, प्रॉपर्टीज ऑफ लिक्विड्स, द्रवों के गुण और गैस, ठोस द्रव गैस, इनकी प्रॉपर्टी के बारे में हम इधर स्टडी करेंगे। इलेवेंथ के physics के चैप्टर में वेराइटी बहुत है, अलग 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 बहुत ब्रांच के physics है, इसलिए कभी कभी स्टडी में फ्लो भी नहीं बन पाता, उस तरह से मज़ा नहीं आता जैसे ट्वेल्थ में मज़ा आता है। लेकिन इनका इसका अपना मज़ा है। प्रत्यास्थता बहुत छोटा चैप्टर है, छोटा सा कॉन्सेप्ट है, लेकिन है इंपॉर्टेंट। कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी इससे क्वेश्चन आते हैं और बोर्ड स्कूल एग्जाम में तो आपको पूछे ही जाते हैं। कंप्लीट एक चैप्टर है। तो प्रत्यास्थता देखो, बेसिक कॉन्सेप्ट के हिसाब से आज मैं छोटा सा चैप्टर है, डेफिनेशन डेफिनेशन ज़्यादा है, दो लेक्चर में ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। आज मैं इसके कंप्लीट बेसिक कॉन्सेप्ट पर डिस्कस कर रहा हूँ, बिल्कुल जीरो से और बहुत गहराई से। थोड़ा कॉन्सेप्ट को समझना, मतलब मेरा पढ़ाने का फोकस आपका इलेवेंथ क्लास पर एग्जाम में लिखना नहीं होता। मेरा कंप्लीट फोकस ये होता है कि कल के लिए आप आई I T J E NEET के एग्जाम में बैठें या एन डी ए के एग्जाम में बैठें, तो आपको सब उस सब्जेक्ट का समझ पकड़ उतनी गहराई तक होना चाहिए, क्योंकि इनसाइड क्वेश्चन जब आते हैं, NCERT से क्वेश्चन आते हैं, इनसाइड क्वेश्चन आते हैं, तो फिर वहाँ पर ऐसे स्टूडेंट ही उसको रिप्लाई कर पाते हैं जिन्होंने बहुत सूक्ष्मता से उसका स्टडी किया है, मतलब पूरा कॉन्सेप्ट पर। ऐसा नहीं कि दो चार प्रतिबल विकृति हो हुक के नियम को पढ़ो और प्रत्यास्थता हो गया, ऐसा नहीं। उसको बहुत गहराई से समझना है पढ़ाने से पहले। इसलिए मैं आपको अलर्ट कर देता हूँ कि छोटी छोटी बातों पर मैं डिस्कस करूँगा, उसको बहुत ध्यान से समझना है। ओके, चलिए तो प्रत्यास्थता स्टार्ट करते हैं हम। इलास्टिसिटी, प्रत्यास्थता है क्या? देखो, इलास्टिसिटी हिंदी में कहेंगे अपन प्रत्यास्थता। देखो प्रत्यास्थता, सबसे पहले हम ठोसों के गुण के बारे में पढ़ेंगे। प्रत्यास्थता पढ़ने से पहले पदार्थ की वास्तव में पांच अवस्थाएं होती हैं। जनरली हम किसी से पूछते हैं या फिर लोअर क्लास में हम पढ़े रहते हैं, आज के डेट में हमको पता है पदार्थ की तीन अवस्था होती है, ठोस, द्रव, गैस, बस इतना हम जानते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है। आज के डेट में मॉडर्न physics में, मॉडर्न टाइम में पदार्थ की वास्तव में पांच अवस्थाएं हैं, ठोस, द्रव, गैस, ट्रेडिशनल है तो आप जानते ही, हर कोई जानता है। चौथा भी जानते हैं प्लाज्मा। प्लाज्मा मतलब एक ऐसा कंडीशन है जो ठोस और द्रव के बीच का है, जो गाढ़ापन, जो चिपचिपा होता है, जिसका विस्कोसिटी बहुत ज़्यादा होता है, जैसे शहद है, ग्लिसरीन है, इनको हम प्लाज्मा की श्रेणी में रखते हैं। और पांचवा जो इसका स्टेट है वो मॉडर्न स्टेट है, अभी रिसेंटली इन्वेंट हुआ है और यह एक तरह से आर्टिफिशियल स्टेट है, जिसको बोलता है बोस आइंस्टाइन कंडेंसेशन या कंडेंसेट। बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट ये क्या होता है, अल्बर्ट आइंस्टाइन और हमारे इंडिया के साइंटिस्ट सत्येंद्र नाथ बोस, ये बहुत प्राउड वाला मैटर है हमारे लिए कि भारत के एक वैज्ञानिक ने अल्बर्ट आइंस्टाइन के साथ में उस टाइम में रिसर्च किया यू एस ए में, अमेरिका में, वो थे सत्येंद्र नाथ बोस, एस एन बोस, और उन दोनों ने मिलकर एक कॉन्सेप्ट दिया, हायर क्लास में physics में पढ़ोगे, और उसी कॉन्सेप्ट को लेके पदार्थ की पांचवी अवस्था को बनाया गया है, जो एक तरह से आर्टिफिशियल स्टेट है, जो मॉडर्न physics में इलेक्ट्रॉनिक्स वगैरह में बहुत ज़्यादा यूज़ होने लगा है अभी, तो वो कहलाता है पांचवा अवस्था। तो ये नाम आप कम से कम जानो, लेकिन तीन अवस्थाओं के बारे में हम जनरली बोलते हैं, ठोस, द्रव और गैस, जो हमारे अप्रोच में हम जानते हैं। तो यहाँ पर हमको ठोस के बारे में पढ़ना। देखो, पदार्थ की अवस्था के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट मैटर है वो क्या है, अंतर आणविक अंतराल, इंटर एटॉमिक सेपरेशन या इंटर एटॉमिक अट्रैक्शन फोर्स, मतलब दो एटम के बीच में लगने वाला फोर्स। यदि दो एटम के बीच में लगने वाला फोर्स, यहाँ पर तो हमको बेसिकली ठोस पर ही डिस्कस करना है, तो सबसे पहले मैं ठोस के बारे में ही डिस्कस करूं, बाकी मैटर अपन द्रव गैस अगले चैप्टर में पढ़ेंगे। सॉलिड, तो ठोस पदार्थ क्या होते हैं, देखो, जो जिस पदार्थ के जो एटम है, जिस पदार्थ के एटम वो स्ट्रांग फोर्स द्वारा, बहुत मजबूत बंध के द्वारा बंधे होते हैं, उस पदार्थ को हम ठोस कहते हैं। दो एटम के बीच में, सपोज ये कोई एटम है, ये एक एटम है, और इनके बीच में जो लगने वाला बल है, इनके बीच में लगने वाला जो बल है, इंटर एटॉमिक सेपरेशन फोर्स है एफ, वो क्या है, बहुत स्ट्रांग हो तो वो ठोस होता है, थोड़ा वीक हो जाए तो द्रव होता है, और ज़्यादा वीक हो जाए तो गैस होता है। मतलब कुल मिला के पदार्थ की जो अवस्था है, ठोस, द्रव और गैस के बारे में हम बात करें तो पदार्थ की जो अवस्था है बेसिकली वो डिपेंड करता है अंतराणविक आकर्षण बल पर। जितना स्ट्रांग होगा वह उतना ही सॉलिड मटेरियल होगा। ओके, अब यहाँ पर हम थोड़ा डिस्कस ये करते हैं कि ठोस का जब निर्माण होता है, वास्तव में जब सॉलिड मटेरियल का निर्माण होता है तो किस तरह से होता होगा। स्वतंत्र अवस्था में तो या तो एटम है या मॉलिक्यूल्स के फॉर्म में होता है, ठीक है। तो एटम के फॉर्म में जब होता है तो उसमें वो अपने मैक्सिमम एनर्जी लेवल पर होता है। जैसे मान लो यहाँ पर हम एक स्वतंत्र एटम की बात करें तो इसका जो एनर्जी लेवल होता है मतलब इसका जो ऊर्जा है वो मैक्सिमम होता है। और यहाँ पर भी एक एटम है, ये भी अपने मैक्सिमम एनर्जी पर है। और हमको मालूम है कि पूरे यूनिवर्स में हर कोई, चाहे वो निर्जीव हो चाहे सजीव हो, हर कोई स्थायित्व चाहता है, स्टेबिलिटी चाहता है। हर कोई, चाहे लिविंग थिंग्स हो चाहे नॉन लिविंग थिंग्स हो, निर्जीव हो जीवित, हर कोई स्थायी चाहता है। इस मार्कर को मैं यहाँ पर उठा के रख दूँ, पेन को, तो ये अभी स्थायी अवस्था में नहीं है, ये परेशान है कि मैं ऊपर हूँ, जैसे छोड़ूंगा तो ये नीचे गिर गया। क्यों? क्योंकि वो स्टेबल नहीं था और स्टेबिलिटी चाहता है। वो जब तक जाके अपने पोटेंशियल एनर्जी को जीरो ना कर ले तब तक वो परेशान रहेगा कि मैं अपने एनर्जी को कहाँ कंज्यूम कर लूँ। ठीक है, आपने देखा है जिसके पास एनर्जी ज़्यादा होता है उतना ज़्यादा हाइपर एक्टिविटीज़ होता है। आपने छोटे छोटे बच्चों को देखा होगा कि जो बच्चे बहुत उछल कूद करते हैं, भाग दौड़ करते हैं, that means उसके अंदर पोटेंशियल है, उनके अंदर ऊर्जा है। अब सवाल ये है कि आप ऊर्जा को किस डायरेक्शन में उसका वेस्ट इन्वेस्ट करते हो वो आपके ऊपर है। वो निगेटिव डायरेक्शन में जा सकता है, पॉजिटिव डायरेक्शन में भी जा सकता है। तो एनर्जी जिसके पास होता है वो एक्साइटेड स्टेट में होता है, वो उत्तेजित अवस्था में होता है, चाहे कोई भी हो। उसी प्रकार से एटम भी क्या होता है, जब स्वतंत्र अवस्था में होता है तो वो मैक्सिमम एनर्जी में होने के कारण वो उत्तेजित अवस्था में होता है और वह दूसरे एटम को अपनी ओर अट्रैक्ट करके अपने एनर्जी को कंज्यूम करता है, नष्ट करता है। ये सारा चीज़ आप मॉडर्न physics में सेमीकंडक्टर में और बहुत अच्छे से पढ़ोगे, लेकिन मैं चाहता हूँ कि इस क्लास से ही मैं आपको थोड़ा बेसिक पर अच्छे से आपसे डिस्कस कर लूँ ताकि आपका बेसिक कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर रहे। तो ये क्या करेगा, ये एटम इस एटम को अपनी ओर क्या करता है, आकर्षित करता है इस तरह से, और इस आकर्षण के कारण ये पास आते जाते हैं और पास आने के बाद अपने एनर्जी को खर्च करते हैं। मतलब वो एनर्जी खर्च करते करते एक लिमिट, मिनिमम एनर्जी लेवल में आ जाते हैं। और ये मिनिमम एनर्जी लेवल में आने के बाद, सपोज मैं यहाँ पर एक फिगर बना देता हूँ, ये ये सपोज मिनिमम एनर्जी में आ गए और इस एनर्जी में आने के बाद ये सपोज इसको मैंने are not कर दिया। Are not मतलब stable distance, inter atomic separation, दोनों के बीच का इंटर एटॉमिक सेपरेशन है, अंतराणविक अंतराल है या परास है, कई नाम से जाना जाता है। अब वहां पर आके क्या हो गया, वो रुक गया, मतलब स्टेबल हो गया। और ऐसा स्टेबल हो जाने के बाद, ऐसा जब वो स्टेबल हो जाता है तो उसके बाद फिर क्या है, वो अपने मिनिमम डिस्टेंस पर आके रुक जाता है। ऐसे फिर और एटम आएगा, फिर ऐसे और एटम आएगा, फिर ऐसे और एटम आएगा, और इस तरह से क्या होता है, ठोस का निर्माण होता है। फिर ठोस दो प्रकार के होते हैं, क्रिस्टलाइन सॉलिड और एमार्फस, क्रिस्टल क्रिस्टल ठोस और अक्रिस्टली ठोस। क्रिस्टल सॉलिड उसको बोलते हैं, अब आप मैं बस डिस्कस कर देता हूँ, इस चैप्टर का मैटर नहीं है लेकिन अब उससे रिलेटेड है तो मैं आपको बता दूं। क्रिस्टलाइन सॉलिड मतलब होता है जिसका ज्योमेट्रिकल जो स्ट्रक्चर होता है, मतलब जिनकी ज्यामितीय संरचना जो होती है वो सर्टेन आर्डर पर होता है। जैसे सोडियम क्लोराइड, इसके एटम क्या होते हैं, प्रॉपर आर्डर पर अरेंज होते हैं, तो इस तरह के ठोस को हम क्रिस्टली ठोस कहते हैं। और ऐठा ऐसा ठोस जिसका जो एटॉमिक स्ट्रक्चर है, वो रेगुलर नहीं होता, इरेगुलर होता है। मतलब कुछ भी, कुछ अरेंजमेंट ऐसा है, कुछ ऐसा वैसा है, जैसे लकड़ी है, पत्थर है, ये सब क्या है, एमार्फस सॉलिड है। तो यहाँ पर हमको उसको क्लासीफाई करके नहीं पढ़ना है, हमको यहाँ सॉलिड से मतलब है। आगे आप मॉडर्न physics में सेमीकंडक्टर ट्वेल्थ क्लास में आप उसको डिटेल में पढ़ोगे। तो ये इस कंडीशन में आके ये मिनिमम एनर्जी लेवल पर, अब ये हो गया मिनिमम एनर्जी, और इसी में रहना चाहता है। इसकी टेंडेंसी है कि वो ऐसे ही रहना चाहता है। भाई कोई चीज़ स्थायित्व हो जाए, मान लो ये मेरा पेन जमीन में गिर जाए, पृथ्वी में रखा जाए, तो और कहाँ जाना चाहेगा, वो तो स्टेबल हो गया, वो तो जीरो पोटेंशियल एनर्जी में आ गया। तो वहाँ जाने के बाद वो स्थायी हो जाएगा। जब तक ज़मीन से ऊपर है तब तक वो क्या है, परेशान है कि मैं एनर्जी को अपने कंज्यूम कर लूँ। तो वैसे ही इन लोग अपने मिनिमम एनर्जी लेवल में आने के बाद फिर क्या हो जाते हैं, स्टेबल कंडीशन में आ जाते हैं। ये होता है ठोस का निर्माण। ठोस का निर्माण इस तरह से होता है। क्लियर। अब इस तरह से ठोस के जो ठोस को यदि हम इस प्रकार से इसको क्लासीफाई करें तो ठोस को हम तीन प्रकार से क्लासीफाई कर सकते हैं। एक तो प्रत्यास्थ होता है इनके गुणों के आधार पर, तो प्रत्यास्थ प्रत्यास्थ ठोस, इलास्टिक सॉलिड या इलास्टिक बॉडी, इलास्टिक पिंड कहें तो ज़्यादा अच्छा है, इलास्टिक बॉडी। ये प्रत्यास्थ पिंड क्या होते हैं देखो, इसके बाद मैं प्लास्टिक और ब्रिटल के बारे में बता दूंगा। पहले हम प्रत्यास्थ जो हमारा चैप्टर है मैंने उस पर डिस्कस करें। अब होता क्या है प्रत्यास्थता, पहले मैं आपको डेफिनेशन बता दूं फिर उसका कारण मैं स्पष्ट करूंगा। प्रत्यास्थता ठोस पदार्थ का या पदार्थ का कहना चाहिए, आगे चलकर उसको गैस में भी हम पढ़ेंगे। प्रत्यास्थता क्या है, पदार्थ का एक गुण है जिसके कारण उस पर बल लगाने से, बाह्य विरूपक बल लगाने से, ठीक है, बाह्य विरूपक बल। पहले आप टर्मिनोलॉजी को समझो। सबसे पहला टर्म आपको समझना है बाह्य विरूपक बल, डिफॉर्मिंग फोर्स। डिफॉर्मिंग फोर्स, बाह्य विरूपक बल क्या होता है, देखो नाम से बाह्य मतलब बाहर से लगने वाला, विरूपक मतलब उसके रूप को चेंज करने वाला बल, बाह्य विरूपक बल, बाहर से लगने वाला और रूप को चेंज करने वाला बल। इंग्लिश में बोलते हैं डिफॉर्मिंग। डिफॉर्मिंग का मतलब क्या होता है, डिफॉर्म करना, बॉडी को डिफॉर्म करना, मतलब जिस फॉर्म में है उससे उसको डिफॉर्म करना मतलब उसको चेंज करना, ठीक है। देखिए मैं हिंदी मीडियम के क्लास में भी मेरी पूरी कोशिश होती है कि मैं आपको थोड़ा सा टेक्निकली बाइलिंगुअल बना सकूं, क्योंकि मुझे मालूम है कि आज इलेवन ट्वेल्थ क्लास पास करने के बाद जब आप हायर एजुकेशन के लिए जाएंगे, चाहे इंजीनियरिंग के फील्ड में जाए, चाहे मेडिकल के फील्ड में जाए, एंड सो ऑन, किसी भी फील्ड में जाए, तो हायर एजुकेशन आपको बिना इंग्लिश के परेशान होना पड़ेगा।
इसलिए मेरी पूरी कोशिश होती है कि आपको हिंदी मीडियम में होने के बाद भी दो सब्जेक्ट मैं दो आपको प्रोवाइड कराता हूं अपने चैनल पर, maths और physics. तो मेरी पूरी कोशिश होती है कि मैं हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स को भी उस लेवल पर तैयार कर सकूं कि कल के लिए वो इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट के पैरेलल हो सके। कम से कम साइंटिफिक टर्म्स तो उसको अच्छे से पता होना चाहिए। इसलिए देखो मैं हर चीज़ को इंग्लिश में भी बताता हूँ, तो आप उससे भागना मत। आप इलेवंथ क्लास के स्टूडेंट हो, यही टाइम है। यदि आप थोड़ा सा मेहनत कर लिए हमारे साथ, फिर ट्वेल्थ में भी कर लिए, तो आपको कहीं इस बात की परेशानी नहीं होगी कि लैंग्वेज के कारण आपको कहीं पर दिक्कत हो, खासकर physics maths को समझने में। इसलिए उसको ध्यान दिया देना, ठीक है। तो डिफार्मिंग फोर्स, बाह्य विरूपक बल क्या होता है? जैसे ये अभी मैंने बताया स्टेबल कंडीशन का हमारा एटम है। सपोज एक एटम ये है, ये दूसरा है, और इनके बीच का डिस्टेंस are not है, जो अभी स्टेबल कंडीशन में है। ये मैं आपको इसका पहला कंडीशन समझा रहा हूँ। ये तो बाह्य विरूपक बल, हम इसमें बाह्य विरूपक बल दो प्रकार से लगा सकते हैं। पहला बाह्य विरूपक बल कैसे लगा सकते हैं? इसको खींच के। जैसे हमारे पास रबर है, उसको हमने खींचा, तो बाह्य विरूपक बल लगाने से दूसरा केस में इसका दूसरा फिगर बना रहा हूँ। ये एटम यहाँ आ गया, ये एटम यहाँ आ गया, देखो इनके बीच की दूरी को हमने बढ़ा दिया, यहाँ पर हम इनके बीच की दूरी आर हो गया, जहाँ पर आर देख रहे हो greater than R naught. R greater than R naught कहने का मतलब यह है कि दोनों एटम के बीच, किसी पदार्थ के दो एटम हैं, दोनों बीच के एटम का जो स्टेबल डिस्टेंस था, जो स्थायी दूरी थी, इंटरमॉलिक्यूलर सेपरेशन था, उसको हमने क्या किया, खींच के बढ़ा दिया। कौन सा बल लगाया? बाह्य विरूपक बल लगाया। मतलब बाह्य विरूपक बल कौन सा बल हुआ? जो किसी भी बॉडी के आयतन, आकृति या उसके डिजाइन में परिवर्तन कर देता है, वो क्या कहलाया? बाह्य विरूपक बल कहलाया। उसको हमने खींच के लंबा कर दिया। जैसे ही हम इसको इस कंडीशन में लाते हैं, तो अभी मैंने आपको समझाया है कि हर पदार्थ क्या होता है, स्थायी दशा में रहना चाहता है। भाई वो तो ऐसा रहना ही नहीं चाहता, वो तो ऐसा रहना चाहता है। वैसे तो मेहनत करके उतने डिस्टेंस में बेचारा आया है, अब आप उसको डिस्टर्ब कर दिए। वो इतना बड़ा एनर्जी खर्च कर चुके, ऊर्जा व्यय करके वो पास में आया है और ठोस का निर्माण किया है। अब वो चाहता है कि हमेशा वो वैसे ही रहता, लेकिन आपने उस आपने उसको डिस्टर्ब कर दिया। कैसे डिस्टर्ब कर दिया? बाहर से बल लगा के। तो जैसे ही आप इस पर बल लगाते हो तो आपके बल के प्रभाव के कारण तो बेचारा दूर दूर रहता है, लेकिन जैसे ही आप बल को हटाओगे तो फिर वह इस कंडीशन में आना चाहता है, और उस कंडीशन में आने के लिए वो एक बल पैदा करता है वहाँ पर, तब तो आएगा। तो वहाँ पर जो बल पैदा होता है, जो इसको एक दूसरे को अपनी ओर आकर्षित करेगा, खींचेगा, और उस बल का नाम होता है रिस्टोरिंग फोर्स, मतलब प्रत्यानयन बल।
हिंदी में पढ़ाना इतना कठिन काम है कि आपको समझ में अभी नहीं आएगा, आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हो। मुझे कंप्लीट टर्म को इंग्लिश से हिंदी में ट्रांसलेट करके आपको पढ़ाना होता है। आपको पढ़ाने में मुझे ज़्यादा परेशानी है बजाय इंग्लिश मीडियम के, क्योंकि मेरी पूरी तैयारी तो इंग्लिश मीडियम में है। मैंने कंप्लीट अपना प्रिपरेशन इंग्लिश मीडियम में किया है, अपने हायर एजुकेशन। अब मुझे हिंदी में पढ़ाना है तो उसको ट्रांसलेट, कई बार मुझे ऐसा होता है कि हिंदी नाम फिर मेरे को इमीडिएट रिकॉल नहीं होता, तो हिंदी कठिन है, इसीलिए मैं आपको बाइलिंगुअल करने की बात करता हूँ कि दोनों में जानो बेस्ट है। तो प्रत्यानयन बल कितना कठिन है और इंग्लिश में देखना कितना आसान है, इसको बोलते हैं रिस्टोरिंग फोर्स। और सेंस भी कितना क्लियर है, रीस्टोरिंग, रीस्टोरिंग बोलता है इसको मैं, रेस्टोरिंग नहीं, रीस्टोरिंग फोर्स। रीस्टोरिंग मतलब रीस्टोर करना। रीस्टोर किसको बोलेंगे? जो उसको दोबारा अपने प्रारंभिक स्थिति में वापस ला दे। और देखो उसको बोलते हैं प्रत्यानयन बल। संधि विच्छेद करके पढ़ोगे तो प्रतिआनयन बल, प्रतिआनयन मतलब पहले जैसे स्थिति में लाने वाला बल। ऐसा physics को समझो आप, इमेजिन करके एक एक वर्ड को आप समझ समझ के पढ़ो, आप जिंदगी में कभी नहीं भूलोगे। और रट्टा मार लिया, इसको अपन ये बल बोलते हैं, इसको ये बोलते हैं, इसको बोलते हैं, ऐसा करने से आपको कभी प्रिपरेशन नहीं होगा। तो देखो यहाँ पर मैं दोनों बल के बारे में ध्यान, ये शब्द क्या है, बार बार यूज होगा, ये वर्ड आपको बार बार यूज होगा, बार बार physics में यूज होगा। तो मैंने क्या बताया यहाँ पर, ध्यान से सुनना। जब हम बाह्य विरूपक बल लगा के जब हम बाह्य विरूपक बल लगा के दो किसी पदार्थ के दो एटम के बीच के डिस्टेंस को बढ़ा देते हैं, तो बढ़ाने पर उन दोनों के बीच में प्रत्यानयन बल उत्पन्न हो जाता है। और यहाँ पर जो प्रत्यानयन बल उत्पन्न हुआ है वह किस रूप में है? वह आकर्षण के रूप में है, अट्रैक्शन फोर्स है, वह आकर्षण, क्योंकि इधर से आकर्षण, इधर से आकर्षण, और वो क्या करता है, फिर उसको खींचता है और खींच के अपने प्रारंभिक स्थिति में वापस ले आता है। इसी गुण को बोलते हैं प्रत्यास्थता। आप रबर को खींचते हो ना, तो खींचने के बाद स्प्रिंग को आप खींचते हो ना, तो खींचते हो आप उसमें लगाते हो बाह्य विरूपक बल, बाह्य विरूपक बल लगाने से उसकी लंबाई बढ़ जाती है, और जैसे आप उसमें से बल को हटाते हो तो क्या होता है, उसको प्रारंभिक स्थिति में वो वापस ला देता है। कौन ला देता है? आज के बाद ध्यान रखना, उसको रूप को बदलने वाला बल बाह्य विरूपक बल है और प्रारंभिक स्थिति में लाने वाला बल प्रत्यानयन बल है, रिस्टोरिंग फोर्स है। ये तो हो गया दूसरा कंडीशन। तीसरे कंडीशन में देखो, कोई जरूरी थोड़ी है कि हम उसको खींचें, स्प्रिंग को हम दबा भी तो देते हैं। मतलब ये दोनों एटम के बीच का जो डिस्टेंस है उसको मान लो मैंने क्या किया, ऐसा दबा के पास पास कर दिया। देखो तीसरा फिगर को देखो, पास पास कर दिया, तो यहाँ पर मैं क्या कर दिया, R less than R naught. ये है डेप्थ में डिस्कशन जो मैं आपके साथ कर रहा हूँ। अदरवाइज प्रत्यास्थता तो इतना सरल चैप्टर है कि दो परिभाषा रटे हो गया प्रत्यास्थता, ऐसा नहीं। इसीलिए प्रॉब्लम आता है हमको physics में, हमारे कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होते। ये सब चीज़ क्लियर हो तो प्रॉब्लम जैसा कोई बात ही नहीं है ना। आपको प्रॉब्लम आएगा कॉम्पिटिटिव में, ना न्यूमेरिकल बनाने में, ना आपको physics से कोई डर लगेगा ना, आप physics से भागोगे। physics से आपको क्या है समझ में आएगा तो इंटरेस्ट पैदा होगा उस पर। तो इसलिए चीज़ों को सूक्ष्मता से पढ़ना आप जरूरी है। यही क्लास है, इलेवंथ क्लास है। देखो टेंथ क्लास तक तो आप जनरल साइंस पढ़े, इलेवंथ क्लास में आपके आके आपने फर्स्ट टाइम physics एक सेपरेट सब्जेक्ट के रूप में पढ़ा। इस क्लास में यदि आपने physics को अच्छा समझ लिया या उस सब्जेक्ट के प्रति आपको इंटरेस्ट हो गया, और ट्वेल्थ में किसी को बोलना नहीं पड़ेगा, आपको बिल्कुल अपने आप को अच्छा लगने लगेगा, एक एक नशा जैसा हो जाएगा कि physics पढ़े बिना मज़ा नहीं आप। और ये काम आप कर लिए तो आगे चल के सारे कॉम्पिटिटिव के रास्ते आपके लिए आसान हो जाएंगे जो physics के रास्ते से होके जाएंगे, है ना। तो अब R less than R naught कर दिया। अब सोचो यहाँ पर भी प्रत्यानयन बल होगा। अब ऐसा नहीं कि यहाँ पर प्रत्यानयन बल, प्रत्यानयन का तो काम है जैसा था वैसे ही लाना, यहाँ पर भी वैसे ही लाना चाहता। तो यहाँ पर किस रूप में प्रत्यानयन बल लगेगा? यहाँ पर लगेगा प्रतिकर्षण। ये सब नीट के लेवल के क्वेश्चन हैं, अभी आपको समझ में नहीं आएगा, लेकिन जब यही क्वेश्चन नीट में आ जाता है तो हमको समझ में आता है अरे बाप रे, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ था। कि जैसे क्वेश्चन आ गया कि यदि किसी भी पदार्थ, प्रत्यास्थ पदार्थ के अणुओं के बीच की दूरी को कम कर दी जाए तो उनके बीच में लगने वाला प्रत्यानयन बल होता है आकर्षण प्रतिकर्षण दोनों इनमें से कोई नहीं। समझ ही नहीं आया क्या प्रश्न पूछ रहा है और कितनी ईजी बात थी वो। यहाँ पर स्टेटमेंट ही समझ में नहीं आ रहा है। एक स्टूडेंट मुझसे पूछ रहा है सर प्रश्न में पूछ क्या रहा है, प्रश्न ही समझ में नहीं आ रहा है, जबकि कितनी क्लियर बात है। यहाँ पर मैंने आपको तीन कंडीशन बताया, ध्यान से सुनना। स्टेबल कंडीशन में are not रहना चाहिए, यहाँ पर एक्चुअल में R equal to R naught भी कर सकते हो, मतलब उसको वास्तविक जो दूरी है अभी वो बैलेंस कंडीशन में उसमें कोई बल नहीं लगा है। दूसरा कंडीशन है प्रत्यानयन बल लगा के हमने दोनों एटम के बीच की दूरी को बढ़ा दिया, तो दोनों के बीच की दूरी को बढ़ा देंगे तो बढ़ाने से वहाँ पर प्रत्यानयन बल उत्पन्न होगा, और प्रत्यानयन बल उत्पन्न होने के कारण वहाँ पर आकर्षण बल जो उत्पन्न होता है उसको खींच के प्रारंभिक स्थिति में ला देता है। और ये है यदि हम बाह्य पर बल लगा के दोनों एटम के बीच की दूरी को कम कर देते हैं तो फिर वहाँ पर प्रत्यानयन बल उत्पन्न होता है जो प्रतिकर्षण के रूप में होता है और एटम को फैला के फिर इस अवस्था में ला देता है। इस तरह से पदार्थ का जो गुण है वही क्या कहलाता है, प्रत्यास्थता। तो यही प्रत्यास्थता का कारण है, मैंने आपको एक्सप्लेन किया प्रत्यास्थता का कारण। प्रत्यास्थता हर कोई जानता है, लेकिन प्रत्यास्थता का कारण का कॉन्सेप्ट ज़्यादातर लोग का क्लियर नहीं रहता। ये मुझे लॉन्ग एक्सपीरियंस है, मुझे पता है। किसी को पूछो प्रत्यास्थता किसे कहते हैं तो बिल्कुल तोता जैसे रटा हो बोल देता है, किसी पिंड पर बाह्य ऊपर बल लगाने पर उसकी स्थिति आयतन आकृति में परिवर्तन होता है, हटाने पर उसके प्रारंभिक स्थिति में वापस आ जाने की घटना को हम प्रत्यास्थता कहते हैं। कई बार आप लोग का भी डिमांड होता है सर परिभाषा को बोर्ड में लिख दो, भूल जाओ वो नाइन टेंथ क्लास तक था। अब चीज़ों को समझो, इसके बाद परिभाषा आपको टू the point book में मिल जाएगा, या अभी तो मैंने हिंदी मीडियम इलेवन का नोट्स नहीं डाला है, डालूंगा तो उसमें मिल जाएगा। अभी मैंने सिर्फ ट्वेल्थ का डाला है, इंग्लिश मीडियम में दोनों क्लास का अवेलेबल है, लेकिन हिंदी मीडियम में सिर्फ ट्वेल्थ का आपको भी मिलेगा, थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा। वैसे बुक से आप पढ़ाई करो, इतना समझाने के बाद आपको क्लास में याद भी हो जाना चाहिए। तो ये हो गया प्रत्यास्थता या प्रत्यास्थ पिंड। अब ये जो हम पढ़े हैं उस पर हम एक ग्राफ बना लेते हैं, ठीक है, क्योंकि कई बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ग्राफ पूछा जाता है इस पर। देखो यदि हम इसको ग्राफ पेपर में ड्रा करें तो इस तरह से हम ग्राफ ड्रा कर सकते हैं। देखो इस तरह से हमको इसमें ग्राफ मिलता है, और ये ग्राफ में कौन कौन सा वैल्यू क्या है इसको थोड़ा ध्यान समझना। यहाँ पर जो आप डिस्टेंस देख रहे हो, ये ये डिस्टेंस है r less than R naught. ये जो डिस्टेंस आप यहाँ पर देख रहे हो r equal to R naught है। यहाँ पर जो आप डिस्टेंस देख रहे हो ये यहाँ पर r greater than R naught है, और यहाँ पर जो आप देख रहे हैं r equal to infinity. ये क्वेश्चन, इससे रिलेटेड क्वेश्चन नीट में पूछा गया है। आई I T के लेवल को तो नहीं कर सकते, एन डी ए में या नीट के लेवल में पूछा सकता है। आई I T में क्वेश्चन का लेवल physics में बहुत ज़्यादा हाई है, लेकिन बेसिक तो क्लियर होना चाहिए। बेसिक क्लियर नहीं है तो आप लो लेवल के क्वेश्चन को आप एवरेज लेवल क्वेश्चन को नहीं बना पाओगे, तो आई I T के लेवल क्वेश्चन बनेंगे नहीं। इसलिए आई I T की जो सीढ़ी है वो बिल्कुल ग्राउंड जीरो से स्टार्ट होकर टॉप तक पहुँच पहुँचाता है physics में। तो बेसिक चीज़ पहला रिक्वायरमेंट है, पहला रिक्वायरमेंट बेसिक ही है। यदि वो पुअर है तो आगे का आप सोच ही नहीं सकते। तो यहाँ पर एक ग्राफ बता क्या रहा है, देखो यहाँ पर देखो, अभी मैंने समझाया, यहाँ पर r less than R naught, इसका मतलब क्या हुआ कि ये बता रहा है दोनों के बीच की दूरी कम है, ये दोनों के बीच में प्रतिकर्षण को बता रहा है। प्रतिकर्षण ये आपको एग्जाम में पूछ सकता है कि ये कौन सा कंडीशन को पूछ रहा है। यहाँ पर बल बराबर मतलब संतुलन में है दोनों, ना ना तो प्रतिकर्षण ना तो आकर्षण। और यहाँ पर क्या है, ये है आकर्षण, ये बीच में अभी मैं सब एक्सप्लेन किया आपको। और यहाँ पर देखो प्रत्यास्थता की सीमा का अंत, प्रत्यास्थता की सीमा क्या होता है, सीमा का अंत। सीमा का अंत मतलब क्या होता है, आपने देखा होगा, जैसे मान लो आपके पास कोई स्प्रिंग है, आपके पास कोई स्प्रिंग है और उस स्प्रिंग को आप खींचे तो एक लिमिट तक खींचोगे, छोड़ोगे तो वापस आ जाता है, फिर खींचे फिर छोड़ोगे वापस आ जाता है। लेकिन मान लो आपने स्प्रिंग को इतना ज़्यादा खींच दिया कि सीधा हो गया, वापस नहीं आया, तो उस समय क्या किया आपने, प्रत्यास्थता की सीमा से ज़्यादा उसमें बल लगा दिया। मतलब प्रत्यास्थता की सीमा का मतलब क्या है, यदि किसी पिंड में जो डिफार्मिंग फोर्स है, जो अप, अपरूपण वाला जो बल है, ठीक है, डिफार्म करने वाला जो बल मैंने आपको बताया, ये बाह्य विरूपक बल, इस बल के लगाने के बाद इतना अधिक हम बल लगा दें कि वह पिंड पुनः अपनी प्रारंभिक स्थिति में वापस ना आए, तब उसे हम कहते हैं प्रत्यास्थता की सीमा का अंत हो जाना, इलास्टिक लिमिट का अंत हो जाना। क्लियर? तो यह कहलाता है प्रत्यास्थता, उसका कारण। उसके बाद यदि हम देखें तो इसके और कितने पिंड और कितने प्रकार के होते हैं, तो एक एक लाइन में उसका डेफिनेशन देख लो बस। दूसरा होता है सुघट्य पिंड। सुघट्य, सुघट्य कहने से कितना डिफिकल्ट लग रहा होगा, बोलते हैं प्लास्टिक। अब आ गया समझ में, प्लास्टिक बॉडी है। देखो हिंदी कितना कठिन है, सुघट्य, और इंग्लिश में बोलते हैं इसको अपन प्लास्टिक बॉडी। प्लास्टिक बॉडी किसको बोलते हैं? प्रत्यास्थ पिंड मैंने क्या बताया, बाह्य विरूपक बल लगाने पर उसमें आयतन आकृति लंबाई जो भी वृद्धि होना और बल हटाने पर प्रारंभिक स्थिति में वापस आ जाना, प्रत्यास्थता। लेकिन प्लास्टिक बॉडी क्या है? प्लास्टिक बॉडी का मतलब होता है ऐसा पिंड जिसमें जब हम बाह्य विरूपक बल लगाते हैं तो उसमें वो डिफार्म तो होता है, लेकिन डिफार्म होने के बाद जैसे ही हम बल को हटाते हैं तो अपने प्रारंभिक स्थिति में वापस नहीं आता, तब हम उसको क्या कहते हैं, प्लास्टिक बॉडी कहते हैं। क्लियर? तो ये आप ये ग्राफ को नोट कर लो। कई स्टूडेंट्स का शिकायत होता है, कई बार मैंने कमेंट्स में लिखा कि सर आप थोड़ा बोर्ड से हट जाया करो, स्वाभाविक हमें पढ़ाने के फ्लो में ध्यान रहता नहीं, तो फिर आप उसका स्क्रीनशॉट वगैरह नहीं ले पाते। वैसे आप वीडियो को पूरा देखो, स्क्रीनशॉट बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, पूरा वीडियो को देखो और नोट्स बनाओ। ओके, तो ये हो गया सुघट्य पिंड। और तीसरा फिर होता है हमारा भंगुर, ब्रिटल बॉडी। तीसरा होता है भंगुर, ब्रिटल बॉडी। भंगुर पिंड और ब्रिटल बॉडी का मतलब क्या होता है, जैसे हम कोई ऐसा पिंड जिस पर बाह्य विरूपक बल लगाएं तो टूट फूट जाए, जैसे मिट्टी है, पत्थर है, कांच है, इसको हम बल लगाते हैं तो बल सहन करते तक वो सहता है, और ऐसा नहीं कि वो फैल गया कि पत्थर पर बल लगाया तो पत्थर थोड़ा बड़ा हो गया, ऐसा नहीं करता, वो अपने आयतन आकृति में कोई परिवर्तन ही नहीं करता, लेकिन बल की मात्रा को बढ़ा दो सीधा टूट जाता है वो। ऐसे पिंड को क्या कहते हैं अपन, ब्रिटल बॉडी कहते हैं, प्लास्टिक पिंड कहते हैं। क्लियर? तो ये हो गया प्रत्यास्थता, प्रत्यास्थता का कारण, प्रत्यास्थता की सीमा। Okay, clear? अब हम इसके मेन टॉपिक में आते हैं, वो है प्रतिबल और विकृति। आज मैं ये दो चीज आपको पढ़ा रहा हूं और यही इस चैप्टर का पूरा सब कुछ है। प्रतिबल इंग्लिश में बोलते हैं स्ट्रेस, प्रतिबल और उसके बाद विकृति पढ़ाऊंगा। प्रतिबल और विकृति को पढ़ाने के बाद आज के क्लास को मैं क्लोज कर दूंगा। हुक का नियम इसके बाद मैं नेक्स्ट क्लास में पढ़ाऊंगा, और वो आपको तभी समझ में आएगा जब यहाँ तक के क्लास को आप बहुत बेहतर तैयार करके आओगे, अदरवाइज समझ में नहीं आएगा। वैसे एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना, जिन लोग मेरे रेगुलर स्टूडेंट हो मेरे चैनल पर, उनको ये बात समझ में आ गई होगी कि किसी भी मेरे टॉपिक को स्ट्रांग करना है तो पहले पार्ट से लेकर जितने पार्ट उसमें बने हैं सबको आपको प्रॉपर वन बाय वन देखना होगा, अदरवाइज आपको टॉपिक समझ में नहीं आएगा। क्योंकि मैं कभी भी किसी टॉपिक को वहीं ले जाके छोड़ता हूँ, बिल्कुल ऑफलाइन क्लास की तरह। मेरा ऐसा ऑनलाइन क्लास या यूट्यूब का क्लास ऐसा नहीं कहीं का कुछ पढ़ा दिया, कहीं का कुछ, कहीं का कुछ, प्रॉपर ऑर्डर एक सिस्टम पर चलता है। जो भी स्टूडेंट यदि प्रॉपर ऑफलाइन क्लास की तरह जब अपने अपने कोचिंग इंस्टीट्यूट वगैरह में जाके ऑफलाइन हमने पढ़ाई किया है, उस आर्डर पर यदि मेरे वीडियोस को देखे तो बिल्कुल मैं चैलेंज के साथ कहता हूँ उसको कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। लेकिन वो कंटिन्यूटी और वो सिस्टम आपके साथ बने रहना चाहिए, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो को देखने के से पहले आज जहाँ पर मैं एंड करूँगा वहाँ तक आपका हंड्रेड परसेंट तैयार हो जाना चाहिए। चलिए, प्रतिबल, प्रतिबल नाम से स्पष्ट है, देखो प्रतिबल को अपन suppose S S for stress से अपन रिप्रेजेंट कर देते हैं, तो ये होता है फोर्स अपॉन एरिया, एक तरह से दाब की तरह चीज है। मतलब देखो प्रतिबल, प्रतिबल का मतलब होता है प्रति एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाला बल, या प्रति एकांक आयतन पर लगने वाला बल, एकांक लंबाई पर लगने वाला बल। तो जब प्रतिबल लगाते हैं, अभी मैंने क्या बोला आपको, बाह्य विरूपक बल, वही प्रतिबल है। बाह्य विरूपक बल लगाने से ही पिंड में क्या होता है, डिफार्मिंग हो रहा है। कई बुक में कई राइटर या कई टीचर सबसे पहले विकृति पढ़ाते हैं, मैं पहले प्रतिबल पढ़ाता हूँ। विकृति क्या होता है, बॉडी के साइज और शेप में परिवर्तन। तो मुझे आप टेक्निकली आप बताओ, सभी अच्छे राइटर ने प्रतिबल पहले पढ़ाए कि किसी पिंड पर आप बल लगाओगे तब तो विकृति होगा, कि विकृति पहले हो जाएगा बल बाद में आप लगाओगे। इसलिए पढ़ने का आर्डर, प्रॉपर पढ़ने का आर्डर पहले प्रतिबल है। मैंने कई राइटर देखा, मेरे पास बहुत से राइटर्स के बुक्स हैं, कई लोगों ने विकृति पहले पढ़ा दिया। बताइए, अब कोई टीचर उस बुक को पढ़ रहा है तो उसमें विकृति पहले पढ़ा दिया। भैया पहले प्रतिबल लगेगा ना, बल लगाओगे तब तो विकृति होगा, विकृति मतलब उसके रूप में परिवर्तन। इसलिए हमको प्रतिबल पढ़ने पढ़ना है और इसी के कंपेरिजन में हमको क्या पढ़ना है, विकृति पढ़ना है, ठीक है। मैं इसको बल्कि यहाँ पर कंपेरेटिव ही आपको पढ़ा दूं तो ज़्यादा बेटर रहेगा। इधर विकृति, विकृति को हम इंग्लिश में बोलते हैं स्ट्रेन। तो प्रतिबल मैंने क्या बताया, पिंड पर जो बल लगाया जाता है इकाई क्षेत्रफल पर, इकाई लंबाई, इकाई आयतन, जहां पर भी, वो कहलाता है, उसका प्रतिबल कहलाता है। अब हम यहाँ पर देखते हैं प्रतिबल के प्रकार, कि भाई किसी पिंड पे बल लगाने का कितना प्रकार हो सकता है। तो हर तरीके से हम उसमें बल लगाने के हमारे पास कई प्रकार हैं उसमें, जिससे सबसे पहला है अनुदैर्ध्य प्रतिबल।
अनुदैर्ध्य प्रतिबल। क्लियर? अनुदैर्ध्य प्रतिबल, अनुदैर्ध्य प्रतिबल, और इसको कहते हैं लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस, इंग्लिश में बोलते हैं लॉन्गिट्यूडनल, लॉन्गिट्यूडिनल। अब स्ट्रेस लिखने की जरूरत नहीं है, ये अनुदैर्ध्य प्रतिबल कहलाता है। अनुदैर्ध्य प्रतिबल मतलब लॉन्गिट्यूडनल लंबाई के अकॉर्डिंग, मतलब किसी भी पिंड पर ऐसा हम बल लगाएं कि उसके कारण उसके लंबाई के अनुदिश बल लगे। यहाँ पर यहाँ पर मैं छोटा सा चित्र भी बना देता हूँ और कुछ महत्वपूर्ण टेक्निकल वर्ड लिख रहा हूँ, उसको ध्यान में रखना। तो अभिलंब प्रतिबल क्या होता है, वह ये लंबाई के अनुदिश लगता है, ये लगता है लंबाई के अनुदिश, अनुदिश मतलब की दिशा में, ये बात को ध्यान में रखना। लंबाई के अनुदिश इसको लगाया जाता है इस प्रकार से। तो अनुदैर्ध्य प्रतिबल का मतलब क्या होगा, जैसे एग्जांपल के लिए यहाँ पर बता दूं, मान लो इस तरह से अपने पास है कोई तार है, ये तार को दृढ़ आधार से रखें। अब बल मान लो मैं इसमें लगाऊं इस तरह से, अब इसमें जिस तार में जब बल लगाऊंगा तो लंबाई के अनुदिश लग रहा है तो उसके लंबाई में परिवर्तन होगा, लंबाई के अनुदिश लग रहा है इसलिए क्या होगा, उसके लंबाई में परिवर्तन होगा। ठीक है, तो अनुदैर्ध्य प्रतिबल क्या होता है, वह लंबाई के अनुदिश कार्य करता है, लंबाई की दिशा में कार्य करता है। ओके, इसके बाद दूसरा है, आज मैथमेटिकली आपको मैं अगले क्लास में पढ़ाऊंगा, आज मैं केवल बेसिक कॉन्सेप्ट उसका क्लियर कर रहा हूं। अनुदैर्ध्य प्रतिबल मतलब लंबाई के अनुदिश। उसके बाद दूसरा होता है अभिलंब प्रतिबल, इसको इंग्लिश में बोलते हैं नॉर्मल, नॉर्मल स्ट्रेस। इसी के कंपेरेटिव फिर आपको विकृति पढ़ाऊंगा। तो अभिलंब प्रतिबल मतलब नाम से स्पष्ट है कि हम किसी पिंड पर क्या होता है, लंबवत, जैसे मान लो मेरे पास कोई बॉक्स है, कोई चीज है, उसके लंबवत, पृष्ठ के लंबवत, जैसे मैंने यहाँ पर लिखा है लंबाई के अनुदिश, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ पृष्ठ के लंबवत। यदि बल हम पृष्ठ के लंबवत लगाएं तब उसको हम अभिलंब प्रतिबल कहते हैं, या इंग्लिश में कहते हैं नॉर्मल स्ट्रेस। और ऐसा लगाने से, जैसे इसको लगाने से लंबाई में वृद्धि हुआ और पृष्ठ के लंबवत लगाने से उसके किसमें वृद्धि होता है, आयतन में। ये आयतन में परिवर्तन होता है, ये ध्यान रखना। ऐसा करने से उसके आयतन में परिवर्तन होता है। कौन सा प्रतिबल लगाने से किसमें परिवर्तन हो रहा है, इसको थोड़ा ध्यान रखना। अनुदैर्ध्य प्रतिबल लगाने से लंबाई में परिवर्तन हो रहा है, अभिलंब प्रतिबल लगाने से आयतन में परिवर्तन हो रहा है। और तीसरा होता है तीसरा होता है अपरूपण। ठीक है, अपरूपण प्रतिबल, अपरूपण।
अपरूपण प्रतिबल, इंग्लिश में इसको बोलते हैं शेयरिंग स्ट्रेस। शेयरिंग, थोड़ा कर्सिव लिख लेता हूं तो समझ लेना, उतना आपको बोल भी तो रहा समझ आएगा। और इसके कारण क्या होता है ये बात को थोड़ा ध्यान में रखना। जब अपरूपण प्रतिबल लगाया जाता है तो उसके केवल आकृति में परिवर्तन होता है, केवल उसके आकृति में परिवर्तन होता है। प्रतिबल तीन प्रकार का मैंने बताया, अनुदैर्ध्य, अभिलंब, अपरूपण। अभिलंब अनुदैर्ध्य प्रतिबल का मतलब होता है जब किसी पिंड के लंबाई के अनुदिश बल लगाया जाए जिसके कारण उसके लंबाई में परिवर्तन हो तो उसको हम अनुदैर्ध्य प्रतिबल कहेंगे। यदि किसी पिंड पर बल प्रतिबल इस प्रकार लगाया जाए कि उसको पृष्ठ के लंबवत बल लगाया जाए, यदि पृष्ठ के लंबवत बल लगाया जाए तो पृष्ठ के लंबवत बल लगाने से उसके आयतन में परिवर्तन होता है, तब उसको हम क्या कहते हैं, अभिलंब प्रतिबल कहते हैं। और किसी पिंड पर इस प्रकार से बल लगाया जाए कि वो क्या है, स्पर्श रेखीय दिशा में, एक्चुअल में अपरूपण प्रतिबल में जो बल लगाया जाता है वो स्पर्श रेखीय दिशा में होता है। यहाँ पर लिख दूं क्या, स्पर्श रेखीय, ध्यान रख लेना, थोड़ा कंजस्टेड हो गया लेकिन ध्यान में रखना, स्पर्श रेखीय दिशा में। यहाँ पर एक एग्जाम्पल लेकर उसको मैं मिटा देता हूँ। देखो जैसे मान लो यहाँ पर मेरे पास कोई पिंड है, सपोज कोई बॉक्स है इस तरह से, अभी विकृति में आपको समझाऊंगा। अब स्पर्श रेखीय दिशा में मैंने बल लगाया, तो मान लो मैं स्पर्श रेखीय दिशा में बल लगाऊंगा जिसके कारण क्या होगा, पिंड का केवल आकृति बदलेगा, लंबाई चौड़ाई आयतन सब वैसी रहेगा, डिजाइन भी वैसी रहेगा, केवल उसका चेंज हो जाएगा, केवल क्या है उसका आकृति। जैसे एक बॉक्स को पकड़ा और ऊपर से पिचक दिया तो क्या होगा, आयतन तो वही रहेगा लेकिन डिजाइन थोड़ा चेंज हो जाएगा। तो इसको हम क्या कहते हैं, अपरूपण प्रतिबल कहते हैं। तो ये तीन प्रतिबल को आप ध्यान में रखना। अब यहाँ पर हम देखते हैं इसकी विकृति। तो विकृति का प्रतिबल के साथ इतना अच्छा रिलेशन है, इसीलिए मैंने क्या है इसको एक साथ कंपेरेटिव बताया है। जब अनुदैर्ध्य प्रतिबल होता है, देखो पहला, इसको मैं ब्लू कलर से लिखता हूँ, चलो पहला, तो आप यहाँ पर देखे हो अनुदैर्ध्य प्रतिबल, तो अनुदैर्ध्य प्रतिबल के कारण जो विकृति होती है उसको हम क्या कहते हैं, अनुदैर्ध्य विकृति। नाम भी वैसी देखो पूरा, इसलिए तुलनात्मक पढ़ो। लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन कहलाएगा अनुदैर्ध्य विकृति। अब अनुदैर्ध्य विकृति होता क्या है, मान लो एक तार है अपने पास, इस तरह से इस तार को हम लटका के रखे हैं। अब इस तार में भी कोई बल नहीं लगा है। अब इस तार में मैंने बल लगा के इसकी लंबाई को इतना वृद्धि कर दिया, इसमें एक बल लटका दिया है, कोई भार लटका दिया, तो इसकी लंबाई यहाँ से इतना वृद्धि हो गया। मान लो इसका लंबाई पहले कैपिटल एल था, अब इसकी लंबाई वृद्धि स्मॉल एल हो गया।
तो अनुदैर्ध्य विकृति बराबर, अनुदैर्ध्य विकृति बराबर जो फार्मूला होता है वो होता है लंबाई में परिवर्तन बटे प्रारंभिक लंबाई। ये इसका फार्मूला है। ये कब होता है? जब अनुदैर्ध्य प्रतिबल लगाया जाता है। मतलब किसी पिंड पर जब अनुदैर्ध्य प्रतिबल लगाया जाता है तो अनुदैर्ध्य प्रतिबल लगाने पर जो विकृति होती है वही अनुदैर्ध्य विकृति कहलाता है। मैंने यहाँ पर लिखा है कि लंबाई में परिवर्तन होता है। देखो लंबाई के अनुदिश लगाया जाता है, लंबाई के अनुदिश बल लगाया गया है और लंबाई के अनुदिश बल लगाने पर ही उसमें अनुदैर्ध्य विकृति होती है। तो इसका फार्मूला क्या हो जाता है? अनुदैर्ध्य विकृति बराबर लंबाई में परिवर्तन बटे प्रारंभिक लंबाई। ओके, पहला। इसके बाद आप देखो दूसरा, दूसरा यहाँ पर आप देख रहे हो अभिलंब प्रतिबल। तो अभिलंब प्रतिबल होने से क्या होता है? इसके आयतन में परिवर्तन होता है। तो दूसरी विकृति को कहते हैं हम आयतन विकृति। दूसरी विकृति का नाम है आयतन, वॉल्यूम स्ट्रेन बोला जाता है। और इसका फार्मूला होता है डेल we upon we या स्मॉल we upon we भी लिख सकते हो। चलो यहाँ पर उसी पैटर्न में लिख रहा हूँ। तो आयतन विकृति बराबर होता है small v upon capital V. कहने का मतलब आयतन में परिवर्तन, आयतन में परिवर्तन बटे प्रारंभिक आयतन, आयतन में परिवर्तन बटे प्रारंभिक आयतन, ये लंबाई परिवर्तन बटे प्रारंभिक लंबाई। तो किसके कारण हुआ ये? ये हुआ अभिलंब प्रतिबल के कारण, इसके कारण हुआ है। जब किसी पिंड पर अभिलंब पृष्ठ के लंबवत बल लगाया जाता है तो उसके आयतन में विकृति, आयतन में परिवर्तन होता है, उसी को हम कहते हैं आयतन विकृति। और तीसरा जो होता है, तीसरा यहाँ पर देखो अपरूपण प्रतिबल, इसलिए इस विकृति का नाम भी है अपरूपण विकृति। अपरूपण विकृति के केस को थोड़ा सा ध्यान से समझना। यहाँ पर जैसे मैंने अभी बताया, एक चित्र बनाया था इस तरह से, मान लो ये हमारे पास कोई घन या घनाभ है ये। अब इस घन या घनाभ के बेस को हमने ठोस पदार्थ के साथ में अटैच कर दिया और इसको थोड़ा सा स्पर्श रेखी दिशा में बल लगा के, ये स्पर्श रेखी दिशा में, ये स्पर्श रेखा है, इधर बल लगाया तो ये पिंड क्या हो गया, इस तरह से थोड़ा विस्थापित हो गया, मतलब वो पिचक गया, मतलब बेंड हो गया। आप प्रैक्टिकली समझ सकते हो, ऐसे आपने कभी किया भी होगा कि कोई लचीला चीज़ उसको पकड़े और तिरछा बल लगा दिया तो ऐसे वो बेंड हो जाता है, ठीक है। ऐसे आपने कुछ डिब्बे वगैरह को करके देखा होगा तो ऐसा, या महसूस तो कर रहे होंगे आप उस बात को। तो यहाँ पर क्या होता है, ये जो कोण बनता है, ये मान लो फाई है और यहाँ से यहाँ तक विस्थापन इसका एक्स है और इसकी भुजा की लंबाई मान लो एल है। इस चित्र में जितने कोण से बेंड हुआ वो फाई है, सामने वाली भुजा की लंबाई एक्स है और इसकी एक भुजा की लंबाई मान लो एल है। तो यहाँ पर इसको निकाला जाता है टेन फाई की हेल्प से। तो टेन फाई इक्वल टू होता है एक्स अपान एल।
यहाँ पर हम टेन फाई इक्वल टू निकालते हैं तो एक्स अपान एल होता है, और यहाँ पर यदि फाई अत्यंत छोटा कोण हो तो टेन फाई को फाई लिख सकते हैं, तो एक्स अपान एल एक्चुअल में टेन फाई इक्वल टू लंब बटे आधार से इसको निकाला गया है। ओके, तो ये आपको हर विकृति का फार्मूला याद रखना है, तीनों का, और तीनों प्रकार का प्रतिबल। तो तीन प्रतिबल, कई राइटर लोग दो प्रतिबल से काम चला देते हैं, आपको डिटेल में मैं अलग ढंग से पढ़ा रहा हूँ, इसी तरीके से आपको तैयार करना है। तीन प्रतिबल, तीन विकृति। तो आज के क्लास में यहीं तक मैं आपको करा रहा हूँ, ठीक है। ये पूरा डेफिनेशन आपको बहुत अच्छे से तैयार करना है। और नेक्स्ट क्लास नेक्स्ट क्लास में मैं हुक के नियम से इसको स्टार्ट करूँगा। नेक्स्ट जो टॉपिक होगा वो हुक के नियम से स्टार्ट करूँगा। तो आज मैंने कंप्लीट, ऐसे भी आपको यदि मेरा वीडियो देखने का आदत होगा तो आपको मालूम होगा कि जो पहला मेरा क्लास होता है, कोई भी चैप्टर का मैं पहला जो स्टार्टिंग करता हूँ उसमें पूरा बेसिक चीज़ों पर बात करने की कोशिश करता हूँ। ये बिल्कुल वैसी टेंडेंसी है कि जैसे आपको कोई बड़ी इमारत बनानी हो तो पहले नींव को बहुत अच्छे से टाइम दे के और बहुत फुर्सत से उसको बनाना पड़ता है, अदरवाइज आप ऊंची बिल्डिंग नहीं बना सकते, ये सब आपको मालूम है, है ना। तो वैसे ही कोई भी, केवल मेरे एक सब्जेक्ट एक चैप्टर की बात नहीं, कोई भी जब नया चैप्टर स्टार्ट करो तो पहला दिन का काम तो केवल टर्मिनोलॉजी समझना होता है कि भाई इस नए चैप्टर को मैं पढ़ूंगा तो क्या क्या टर्म यूज़ करूंगा। जैसे आज के क्लास में बेसिकली हमने पहले तो यही समझा कि बाह्य विरूपक बल क्या है, प्रत्यानयन बल क्या है, इनके बीच में अंतर आणविक अंतराल क्या है, ये बेसिक चीज़ है। इसके बाद हमने देखा इसका ग्राफ, फिर सुघट पिंड, भंगुर पिंड और सबसे महत्वपूर्ण बात प्रतिबल और विकृति। तो नेक्स्ट क्लास में हम हुक्स लॉ पढ़ेंगे, हुक के नियम की सहायता से प्रत्यास्थता गुणांक पढ़ेंगे और लगभग वो क्लास में कंप्लीट, ज़्यादा कुछ कंटेंट्स इसमें है नहीं, बहुत छोटा चैप्टर है। तो इतना आप अच्छे से तैयार करके रखिए और आप अपने प्रिपरेशन को स्ट्रांग करिए। Okay, thank you.